नमस्कार व्यूअर्स, mann sundar शो में देखने को मिले काफ़ी twist एंड टर्न से, जहां पर देखने को मिला कि अब यहां पर नहार भी अब रुही से नफरत तो नहीं करता, लेकिन उससे थोड़ा सा नाराज़ है। दादी और अग्नि इसी बात का फ़ायदा उठाना चाहती हैं। सोच रही होती हैं कि बस अब तो हमें बस थोड़ी सी चिंगारी लगाने की देर है और फिर रुही और नहार का रिश्ता हमेशा हमेशा के लिए हो जाएगा ख़त्म। लेकिन अभी के लिए नहार जो है रुही को बोल देता है कि हम अच्छे दोस्त हमेशा रहेंगे रुही। तो यहाँ पर अब रुही भी ले चुकी होती है प्रतिज्ञा कि चाहे कुछ भी हो जाए, वो असली शख्स को इस घर के, जो भी इस घर का सदस्य है, जो इस घर को, इस परिवार को धोखा दे रहा है, उसका सच वो सबके सामने लाकर ही रहेगी। वो कई लोगों पर शक कर रही होती है, परिवार वालों पर, लेकिन वो समझ नहीं पा रही होती है कि असली शख्स कौन हो सकता है। इसके लिए वो साजिश रचती है कि पुलिस स्टेशन से फ़ोन आया, गुरुमा को पकड़ लिया गया है, तो सोच रही होती है कि जो भी शख्स होगा मुझसे पहले गुरुमा तक पहुंचने की कोशिश ज़रूर करेगा। तो इस जाल में फंस जाती है अग्नि और रुही से पहले वहां पर पहुंच जाती है। रुही भी वहां पर पहुंची हुई होती है, सोच रही होती है अगर किसी ने मुझे देख लिया जो यहाँ पर गुरुमा से मिलने आएगा तो वो मुझे देखकर छिप जाएगा, मुझे ही छिपना होगा। तो क्या अब की बार इस प्लान के जरिए अग्नि का पर्दाफाश कर पाएगी रुही, या फिर अब की बार भी अग्नि रुही के इस प्लान को भी रख देगी पलट कर? क्या अब की बार इस नफरत जो भी अब रुही और नहार के रिश्ते के बीच थोड़ी सी नाराज़गी आ चुकी है, नहार को फिर से पहले जैसा प्यार पा पाएगी? क्योंकि नहार रुही का साथ तो दे रहा होता है, लेकिन अभी वो उससे होता है बहुत ही ज़्यादा नाराज़। लेकिन जब अग्नि का सच आएगा नहार के सामने तो फिर से रुही और नहार होंगे एक।